मैं सारंज लेके कोराओं गाओं में आई हूँ यहाँ पे लोगों का कहना है कि यहाँ पे एक साथ से जो पानी की टंकी वो खराब हो गई है आईए जानते हैं यहां के लोगों से कि जब पानी की टंगी खराब होई है तो क्या-क्या दिक्कते और समस्य का सामना करना पड़ लिया है नल की टंगी खराब होई है तो क्या आपके शिक्षा पर कुछ असर पड़ता है क्या? हाँ हमारे शिक्षा पर अशर पड़ता है क्योंकि हम पानी लाने जाते हैं तो लेठ हो जाता है इसलिए हम इसकूल जाते हैं तो लेठ हो जाता है तो गेट पर ही रहना पड़ता है पानी ना निकवेश आपके शिक्षा पर कुछ अशर पड़ता है क्या आप ये खुर्पी लेके क्यों बेठे हैं पाइप के पास? पाइप कटने के लिए है वो क्यों? क्यों तो देए है पानी नहीं ऊह रही है तो आप योगञज आप इसको काट के फेक देंगे? ใช thou नहींlar हम निने सुनाई कि आपने नल को खार के फेक दिया नल को खार के तिया नाही पानी आपक दो काए के रोखेंगा अच्छा पीकम दीए और आप जब उखाड रही थी तो आपको कैसा लग रही है था कि पानी नहीं आ रही है इस वज़े से फेक रहे हैं या गुस्से में नहीं पानी आगे पानी आगे कोल चरा के पीता हैं का हुए रोक्ते कि पानी लाने अगितने दूर जाती हैं आपको अश्चा कितने दूर जाती है पानी ला ने उझाते हैं प्रेज़ देरोटन जाते हैं अच्छा तो बहुत सारे दिक्कते होती होगे आपको होत नहीं है लगभग कितना समय लगता है आपको दीन भर में पानी लाने में? लोगों को यहां का आरोप है को neitherगा राओ गाओ का की पानी की टंकी खराब हो गई बात है लोगों तो हम लोग भराब हो गया है तुम छपरा दिये हैं बनाने के लिए अभी कब तक आयागा हो अभी नहीं पता है खबर लहरिया आपकी खबर आपकी भासा